नमस्कार दोस्तों, चाणक्य के बारे में जानते हुए हमने पहले भाग में देखा था कि क्यों वो चंद्रगुप्त मौर्य को थोड़ा थोड़ा जहर रोज के खाने में दिया करता था और क्यों उसने चंद्रगुप्त मौर्य के बेटे का नाम बिंदुसार रखा था। आज के वीडियो में चंद्रगुप्त मौर्य के मृत्यु के बाद चंद्रगुप्त मौर्य का बेटा बिंदुसार के शासनकाल में चाणक्य प्रधानमंत्री रहा और उसकी क्या नीतियां रही, आज इसके बारे में हम इस वीडियो में जानेंगे। चंद्रगुप्त मौर्य के मृत्यु के बाद उसका बेटा बिंदुसार मगध देश का राजा बना और चाणक्य उसका प्रधानमंत्री। बिंदुसार के दरबार में एक मंत्री जिसका नाम था सुबंधु, उसको चाणक्य के प्रति एक जलन थी। इसी जलन के चलते मंत्री सुबंधु ने बिंदुसार को उसकी मां किस तरीके से जहर के सेवन से मारी गई और उसके पीछे गलती से क्यों ना हो चाणक्य का ही हाथ था, ये बात सुबंधु ने बिंदुसार को बताई। सुबंधु की कूटनीति चाणक्य को पता लगते ही चाणक्य को समझ आ गया कि उसका अंत अब नजदीक आ गया है। बिंदुसार मुझे कब भी मार सकता है। इस डर से चाणक्य सूखे गोबर से बने कूड़े के ऊपर अनाज और पानी छोड़कर मरने के लिए बैठ गया। इसी दौरान बिंदुसार को चाणक्य के जहर वाली बात के पीछे का मकसद समझ आया और उसने सुबंधु को कहा कि वो चाणक्य की माफी मांगे। लेकिन सुबंधु ने चाणक्य की माफी नहीं मांगी, बल्कि चाणक्य जिस कूड़े पर बैठा है उस कूड़े के पास आँच की चिंगारियां रख दी। हवा के तेज बहाव से चिंगारियां आँच में तब्दील हो गई। भूखे पेट से मरने के तपस्या के लिए बैठे चाणक्य को इस बात का पता भी नहीं चला और तेज आग में जलकर उसकी मौत हो गई। दुश्मन को पता भी ना चले और वो मारा जाए, यही चाणक्य का तत्वज्ञान चाणक्य पर ही भारी पड़ा। सुबंधु ने इसी तत्वज्ञान की मदद से चाणक्य को मार दिया। चाणक्य का यही तत्वज्ञान उस पर भारी पड़ने की वजह से यह कितना बड़ा दुर्भाग्य था। इन सब दिलचस्प बातों के बीच चाणक्य के बारे में हम कुछ महत्वपूर्ण बातें जानेंगे। चाणक्य ने तीन महत्वपूर्ण किताबें लिखी। पहली किताब थी अर्थशास्त्र, दूसरी नीतिशास्त्र और तीसरी चाणक्य नीति। मैक्सिमम लोगों को चाणक्य के नीतिशास्त्र और चाणक्य नीति इन किताबों के बारे में पता है, वो उन्होंने पढ़ा भी है, लेकिन अर्थशास्त्र इस किताब के बारे में हमें बहुत कम जानकारी है। आज की इस वीडियो में हम चाणक्य के अर्थनीतियों के बारे में जानने की कोशिश करेंगे। साल 1909 में पंडित श्यामा शास्त्री को मैसूर में चाणक्य के अर्थशास्त्र किताब की कुछ प्रतियां मिली और बाद में इसको पब्लिश किया गया। दुनिया भर के विद्वानों ने इस किताब का अभ्यास किया। चाणक्य के अर्थशास्त्र किताब में 15 भाग, 150 चैप्टर्स और 6000 श्लोक है और राजनीति के लगभग 150 से भी ज़्यादा विषयों का विवेचन इस किताब में किया गया है। इस किताब के पहले भाग में डिसिप्लिन के बारे में, दूसरे चैप्टर में अधिकारियों के कर्तव्य के बारे में, तीसरे चैप्टर में कायदों के बारे में, तो चौथे भाग में अर्थशास्त्र के बारे में चर्चा की गई है। चाणक्य ने चैप्टर 5 में राष्ट्र की आचार संहिता, चैप्टर 11 में उद्योगों के बारे में, चैप्टर 12 में शत्रु के बारे में, तो चैप्टर 13 में किस तरीके से किसी जगह पर कब्जा किया जाए इसके बारे में लिखा है। कार्यालयों के कामकाज के बारे में चैप्टर 28 में, तो सोने के व्यवहार किस तरीके से किए जाए ये हमें चैप्टर 34 में पढ़ने को मिलता है। चैप्टर 37 में व्यापार किस तरीके से किया जाए, तो चैप्टर 42 और 43 में ज़कात और उत्पादन के बारे में चाणक्य ने अपने विचार सामने रखे हैं।
प्रॉपर्टी के बारे में चैप्टर 61 और 65 है। कर्जा वसूली और डिपॉजिट्स के बारे में चैप्टर 67 और 68 में हमें पढ़ने को मिलता है। चैप्टर 98 और 99 उद्योग के बारे में है तो परराष्ट्र नीतियों के लिए चैप्टर नंबर 101 है। चाणक्य का कहना था कि कुछ महत्वपूर्ण उद्योग राजा के मालिकी के हो और राजा के मंत्रियों का उस पर डायरेक्ट नियंत्रण हो। इससे राज्य का खजीना और उत्पादन बढ़ेगा और इसी से वो सैन्य का पालन पोषण करे और गरीबों के लिए योजना बनाए। धातुओं का उत्पादन में महत्व चाणक्य ने जल्दी ही पहचान लिया था। सोने की चोरी करना, सोने में कम क्वालिटी का सोना मिक्स करना और सोने में वजन मारना, इन सब चीज़ों के बारे में चाणक्य ने लिख कर रखा हुआ है। चाणक्य का कहना था कि पड़ोसी देश दुश्मन ना हो, दुश्मन का दुश्मन दोस्त, इसी कूटनीति को इस्तेमाल करके पड़ोसी देश को दुश्मन ना बनाते हुए दोस्त बनाए, ऐसा उसका मानना था। चाणक्य के अर्थशास्त्र इस किताब में टैक्स किस तरीके से वसूल किया जाए, सरकार की कर्जा देने की योजना क्या हो, ब्याज किस तरीके से वसूल करना चाहिए, ऐसे कई सारे विषयों के बारे में चाणक्य ने परिस्थितियों को समझकर बहुत ही खूबसूरत लिखा है। इन शॉर्ट चाणक्य ने कहे तो उस वक्त ऐसे विषयों के बारे में सोचा है, लिखा है, जो हमारी ज़िंदगी पर असर डालते हैं। चाणक्य की और सारी किताबें जैसे चाणक्य नीति, नीति शास्त्र, उसमें वो स्त्रियों के बारे में लिखता है, दोस्ती किससे करना चाहिए, दुश्मन किसे बनाना चाहिए और किससे दूर रहना चाहिए। ऐसी तमाम महत्वपूर्ण जानकारी हमें चाणक्य से सीखने को मिलती है। वीडियो अगर पसंद आया है तो लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।